हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है comic starer चैनल में। गाइस, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं राज comics by Sanjay Gupta की तरफ से ADIPARV NAGGRANTH। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं नाग ग्रंथ। मानव के जीवन का सही मायने में आरंभ तब होता है जब वह अपने अस्तित्व का असल उद्देश्य तलाशता है। जीवित तो सभी हैं, परंतु अपने अस्तित्व के असल उद्देश्य पर चिंतन वही करता है जिसका जीवन मृत्यु तुल्य कष्टों से गुजरा हो, जिन कष्टों का आरंभ भी मनुष्य की उत्पत्ति के साथ ही हुआ था। मृत्युलय कष्ट जिसने मृत्यु पर विजय प्राप्त करना सिखाया। बचपन इंसान के जीवन का सबसे बहुमूल्य काल है। निर्बोध, निष्पाप, निष्कपट, मेरा बेटा मेरा आविष्कार। कहते हैं मनुष्य का जीवन चक्र भी समय चक्र के भांति अपनी दम दुम को खाते हुए अंतहीन वृत्त में घूमता हुआ एक सर्प है। जीवन में घटना एक निर्धारित प्रतिमान की भांति अपना स्वरूप समय अनुसार बदलकर मनुष्य के समक्ष आती है। तुझे सूरज कहूँ या चाँद, तुझे दीप कहूँ या तारा, मेरा नाम करेगा रोशन, जग में मेरा राज दुलारा, मेरा राज। हम अपनों की सहायता से गिर कर संभलना सीखते हैं। अरे उठ जा मेरे बेटे, यह मामूली चोट मेरे बेटे को रुला नहीं सकती। आने वाले समय में बड़ी से बड़ी चोट हंसते हुए सह जाएगा तू, समझा? चल उठ जा पापा का बेटा। अपनों के लिए लड़ना सीखते हैं, प्रेम करना सीखते हैं, प्रेम के लिए सर्वस्व न्यौछावर करना सीखते हैं और सीखते हैं अपनों से मिले विश्वासघात के बारे में। सबसे बढ़कर हम अपने प्रेम का बलिदान करके करने का नरक दंश सहते हैं। हम सीखते हैं दूसरों की भलाई के लिए अपनी खुशियों की नरक आहुति देना। यह कलयुग है, यहाँ सिर्फ पुत्र पिता से प्रतिघात नहीं करता, पिता भी अक्सर पुत्र के पीठ में विश्वासघात का खंजर घोंपता है। ये सब जानने के लिए पढ़िए नरक नाशक सीरीज, जिसकी हमारी चैनल पे अपलोडेड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में। अपनों से मिले विश्वासघात के मृत्यु तले कष्ट और प्रेम को खोने का नरक दंश झेलता हुआ मनुष्य ही अपने अस्तित्व के उद्देश्य पर चिंतन कर सकता है और अस्तित्व का मार्ग धर्म तक ले जा सकता है। धर्म जो किसी बालक के समान ही निश्चल और अबोध होता है। हर हर महादेव शंभू, काशी विश्वनाथ गंगे। उठो भाईजान, इफ्तार का समय हो गया है। अम्मी ने ये गर्मा गर्म पकौड़ियाँ बनाई थी, चार ही थी, मैं ले आया, दोनों मिलकर खा लेंगे। अम्मी कहती है कि भोले बाबा की नगरी में कोई भूखा नहीं सोता। पिछले तीन चार रोज से यहीं पड़े रहते हो कंबल ओढ़ के, तुमको पहले यहाँ नहीं देखा, कहाँ से आए हो, कोई फ़कीर हो क्या? यह मासूम बच्चा मुझे घाट की सीढ़ियों पर बैठा कोई भिखारी समझ रहा है, और यही तो मैं चाहता हूँ। फ़कीर ही समझ लो बेटा, मुझसे ज़्यादा खाली झोली भला किसकी होगी। रिश्तों से खाली, अपनों से खाली, अपने अस्तित्व बोध से खाली, वाकई मुझसे बड़ा फ़कीर भला कौन होगा इस दुनिया में।
अपने अस्तित्व की तलाश मुझे काशी ले आई। यहाँ आते ही दशाश्वमेध घाट पर नागाल से सामना हो गया, मगर अगर नगीना ने उसे अपने तंत्र जाल में नहीं फंसाया होता तो बच्चों की जान बचाने के लिए मुझे वाकई नागाल की शर्त मानकर अपना सिर काटना पड़ता। और इसके बाद मेरा अन्वेषण आरंभ हुआ उस मंदिर की तलाश में जहाँ मैं कालदूत का दिया हुआ शिवलिंग स्थापित कर सकूँ। अद्भुत है वह शिवलिंग। जिस प्रकार चुंबक के समान कोण एक दूसरे के सामने रखने पर विक्षरण उत्पन्न करते हैं, किसी भी मंदिर में शिवलिंग स्थापित करने की कोशिश पर विष्करण उत्पन्न करता था। नहीं नगा नगीना, काशी विश्वनाथ मंदिर में भी शिवलिंग स्थापित नहीं हुआ। मुझे जल्दी समझ आ गया कि बनारस को मंदिरों का शहर क्यों कहते हैं। अब तक हम अनगिनत मंदिरों के माथा टेक चुके हैं नगीना, कहीं भी यह शिवलिंग स्थापित नहीं हुआ। इस तरह तो अन्वेषण करते करते कोई साधारण नाग भी सौ वर्ष पूर्ण करके इच्छाधारी बन जाए। मैं तुम्हारी दुविधा समझ रही हूँ नागराज, और शायद मेरे पास इसका समाधान है। कैसा समाधान? शमशान साधना। तुमने बनारस के मणिकर्णिका घाट के बारे में सुना है? मणिकर्णिका घाट संसार की सबसे पुरातन नगरी के सर्वप्रथम घाटों में से एक माता सती की शक्तिपीठ है। भगवान विष्णु के कठोर तप करने पर महादेव और माता पार्वती यहाँ प्रकट हुए थे। कहते हैं हजारों सालों से इस शमशान की अग्नि प्रज्वलित है, जो ना कभी बुझी है और ना ही इस सृष्टि के अंत तक कभी बुझेगी। अलख निरंजन। तुम्हारी जानकारी बिल्कुल सही है नागराज, इसलिए यह शमशान तंत्र साधना हेतु सर्वोपयुक्त स्थान है। नगीना ने मणिकर्णिका के घाट के समीप एक निर्जन स्थान पर अपनी तंत्र साधना आरंभ कर दी। अब मुझे नगीना की तंत्र साधना समाप्त होने की प्रतीक्षा करनी थी। नागराज के रूप में अनावश्यक ध्यानाकर्षण से बचने हेतु मैंने यह रूप धरा और यहाँ अस्सी घाट पर समाधि लगाकर बैठ गया। जब मेरी दृष्टि इन कचरा बीनते बच्चों पर पड़ी और मैं कुछ देखकर दंग रह गया। इन मासूम बच्चों को पता भी नहीं है कि पैसे का लालच देकर इनसे क्या करवाया जा रहा है। ये बच्चे भी तुम्हारे साथी हैं? कादिर, शेरू, जमाल, राशिद, ये लोग पहले हमारे साथ ही कचरा बीनते थे, पर अब ये हमारे साथ नहीं। क्यों? क्योंकि अब ये लोग दिलवार खान के लिए काम करते हैं। वह इनको मोटा पैसा देता है। क्या मुझे इस दिलवार खां के पास लेकर चल सकते हो अब्दुल? <laughs> तुमको भी इनके जैसे कचरा बीन के पैसा बनाना है, पर तुमको नहीं लेगा, वह सिर्फ बच्चों को लेता है। मुझे उसके पास ले चलो, तुम्हें इनाम मिलेगा। वारे फ़कीर, तुम्हारे पास खाने को नहीं, फिर इनाम भला क्या दोगे? खैर छोड़ो, तुम भी क्या याद करोगे कि अब्दुल रईस से पाला पड़ा था। आओ मेरे पीछे। उन अखबारों में लिपटे हुए कलपुर्जे वास्तव में ऑटोमेटिक वेपन्स और एटॉमिक बम के हैं। हम भी दिलवार के लिए कचरा बीनकर पैसा बनाते हैं, पर अम्मी ने मना कर दिया। अम्मी कहती है कि दिलवार खान अच्छा आदमी नहीं है, उसका पैसा हराम है। मैंने उन बच्चों के पीछे पहले अपने सूक्ष्म सर्प भेजे थे, लेकिन हर बार मेरे सूक्ष्म सर्प से मेरा मानसिक संपर्क टूट गया, यानी कि मेरे सैनिक मारे गए।
मेरे सूक्ष्म सर्पों को मारने वाला कोई साधारण इंसान नहीं हो सकता। शाबाश हरामी के पिल्लो, अपने पैसे उठाओ और दफ़ा हो यहाँ से। अगली बार कचरा कब तक बीनना है तुम्हें बता दिया जाएगा। सारे पुर्जे दुरुस्त है भाईजान। अपने भाईजान के पुर्जे भी चेक कर लो, ज़्यादा देर दुरुस्त नहीं रहने वाले। कौन है बे तू सुअर के पिल्ले? पकड़ो! हथियारों के छोटे पार्ट्स की मासूम बच्चों से तस्करी कराने की तरकीब तुझ जैसे जाहिल की तो नहीं हो सकती। बता किसके लिए काम करता है तू? यह क्या कह रहे हो? फ़कीर आज़म, मरवाओगे क्या? ख़त्म कर दो इसे। यह कोई साधारण अदना सा आतंकवादी और उसकी गुर्गी पार्टी है, लेकिन मेरी सर्प इंद्रिया मुझे किसी बड़े खतरे का संकेत दे रही है। भागो, सब मारे जाएँगे। हमने सुना है जहाँ पहले सांप आते हैं, फिर वहाँ आता है नागराज, और यहाँ सांप पहले आए। मेरे हुजूर, आपने कहा था कि हमारी रक्षा करेंगे। मुझे और मेरे आदमियों से बचाइए इस यमदूत से। निश्चित रहो दिलवार, यह यमदूत है तो मैं यमराज हूँ। भला मेरे आदेश कैसे टालेगा यह? नागराज को खतरे का आभास हो रहा था। कौन हो तुम? मेरी नागिंद्रिया किसी बहुत बड़े खतरे के तीव्र संकेत दे रही है। दिलवार खान का यह सरपरस्त आखिर है कौन? मैं एक छलावा हूँ नागराज, मैं वही हूँ जो तुम हो। हे बाबा गोरखनाथ, ये क्या माया जाल है? मैं नागराज हूँ और तू दुनिया का पहला प्राणी है जिसे अपने ही हाथों मृत्यु प्राप्त होगी, वो भी बिना आत्महत्या किए। और तेरे जाने के बाद दुनिया कभी तेरी कमी महसूस नहीं करेगी। मैं हूं ना। कौन है यह? स्नेक स्टाइल कुंफू की हूबहू वही शैली जो सिर्फ़ मैं प्रयोग करता हूँ। वाकई ऐसा लग रहा है जैसे मैं खुद से ही लड़ रहा हूँ। या अल्लाह, दो दो नागराज। बच्चों के साथ आए मेरे सूक्ष्म जासूसी सर्पों को इसी ने मारा होगा। हाँ जहरीले, सही समझा, तेरे नन्हे मुन्ने सपोलों को मैंने ही कुचला है। यह मेरे विचार पड़ रहा है। मैंने कहा ना, मैं तेरा ही अक्स हूँ। तेरे दिमाग, दिल और दिमाग में उमड़ता ऐसा कोई विचार, ऐसा कोई डर नहीं जो मुझसे छुप जाए। जैसे कि मैं जानता हूँ कि तू इन बच्चों की सुरक्षा लेकर डर रहा है। सांप अगर शरीर के अंदर रहते हैं तो इसका यह मतलब तो नहीं कि उनको भूख नहीं लगती। मेरे सांपों को चूहे खाना वैसे भी बहुत पसंद है। नागराज बचाओ! आश्चर्य, इसकी कलाइयों से भी सर्प निकल रहे हैं। <laughs> ये पिल्ले नहीं तेरे सांप ही सही। बर्गर मिले या चाउमीन, मतलब पेट भरने से। त्रिसर्पी त्रिसर्पी भी त्रिसर्पी भी अचरज सागर में गोचे लग, गोते लगा रही थी। इसने किसी तंत्र या माया जाल से नागराज का रूप नहीं धरा, वरना मेरे इस तंत्र वार से इसका वास्तविक रूप सामने आ जाता। सिर्फ़ सूरत ही मिलती है, सीरत नागराज से बिल्कुल विपरीत है। यह मेरी ज़िंदगी का प्रथम अवसर है जब तीन तीन सौंदर्य से लबरेजन नागिनों अपने कोमल वारों से मेरे तन और मन दोनों को गुदगुदा रही है। दिलवार खान और उसके आदमी मौके का फ़ायदा उठाकर पार्ट्स के साथ भाग निकले, पर फिलहाल इन बच्चों को इस नकली नागराज की पहुंच से दूर करना ज़्यादा ज़रूरी है। अब्दुल, बाकी बच्चों को लेकर फ़ौरन निकलो यहाँ से। लेकिन त्रिसर्पी अब स्वयं असुरक्षित थी। ऐसे दूर दूर से क्या दीदार करना। जब तक उन्हें उस आततायी की वास्तविक मंशा समझ आई, देर हो चुकी थी।
उफ, यह क्या हो रहा है? हमारे सर्प रूप में परिवर्तित होकर इसकी कलाइयों में प्रविष्ट हो रहे हैं। नागराज, त्रिसर्पी को स्पर्श करके तूने खुद अपने डेथ सर्टिफिकेट पर अंगूठा लगा दिया है। फौरन मेरे जिस्म में समा जाओ त्रिसर्पी। उफ, यह प्रथम अवसर है जब नागराज के आदेश का पूरा किए बगैर ही वापस लौटना पड़ रहा है। हा हा हा, क्या यह है ना जहरीले, मैं बंदा बड़ा रोमांटिक किस्म का हूँ। अपनी नागिनों को अपनी कलाइयों में चूड़ियों के जैसे सहज के रखियो, कहीं मेरा मूड बन गया तो उम्र भर मेरे नाम को रोएगी। इच्छाधारियों की उम्र वैसे भी लंबी होती है। त्रिसर्पी के हुए अपमान की अग्नि नागराज के जिस्म में के हर शल्क में धधक रही थी और यह प्रचंड अग्नि ज्वालामुखी के खौलते लावे के समान शत्रु पर फूटी। आज मैं तुझे एक मूलभूत शिष्टाचार का सिद्धांत सिखाता हूँ, जिसे इस संसार के हर पुरुष को याद रखना चाहिए। लड़की हो या नागिन, संसार की किसी भी स्त्री से उसकी सहमति के बगैर हाथ मत लगाओ, क्योंकि ऐसा करने वालों के हाथ तोड़ देता है नागराज। अब तुम्हें यह सबक पूरी उम्र याद रहेगा, लेकिन अफसोस तुम्हारे किसी काम नहीं आएगा। अब तुम चाह कर भी किसी लड़की को हाथ नहीं लगा सकते। इस पूरी घटना का सीधा प्रसारण दो अलग अलग स्थानों पर हो रहा था। पहला, पापाध्यक्ष की पाप परिषद में, जहाँ उपस्थित महाविभूतियों में फैला रोष स्पष्ट दिखाई और सुनाई दे रहा था। नागमणि का यह परमाणु बम तो बुझा पटाखा निकला। दुनिया में नागराज वन पीस है, उसके जैसा दूसरा कोई नहीं हो सकता। दूसरा, एक अज्ञात स्थान जहाँ सिर्फ एक ही दर्शक उपस्थित था, उसके अधरों पर खेलती कुटिल मुस्कान चीख चीख कर कह रही थी कि कौटिल्य नागमणि अपने उस हथियार से आश्वस्त था। नागराज, मेरे पदच्युत पुत्र, बहुत गलतफहमी है दुनिया को तेरे वन पीस होने पर। लोगों की तरह तू भी भूल गया है कि बेटा कितना भी फन्ने खान क्यों ना हो जाए, बाप बाप होता है। मैं कोई शोले का ठाकुर नहीं हूँ जहरीले, जिसके हाथ काट के तू खुशियाँ मना लेगा। लड़कियों का पता नहीं, पर तुझे हाथ लगाने के लिए मुझे सहमति की जरूरत नहीं। दोबारा बिन मांगे ज्ञान जानने की कोशिश मत करना, तो तेरा ज्ञान तेरी केंचुली में ठूंस दूंगा। मैं वह बला हूँ जो केंचुली से चरस घोलता हूँ। हे बाबा गोरखनाथ, इसकी शक्तियाँ अद्भुत है, परंतु सर्पों में तो अपने अंग पुनरुत्पन्न करने की शक्ति नहीं होती। यह है क्या भला? जानता है यह क्या है? यह इच्छाधारी नागों के देवता की कैंचुली की भस्म है। इसे चीलम में भरो और एक लंबा कश खींचो, दम मारो दम, दुनिया से हो जाए नागराज कम। जानते हैं ये क्या है? ये इच्छाधारी नागों के देवता का विष है। इसका एक तगड़ा घूंट भरो, इसके बाद तो सामने खड़ा नागराज भी मूषक राज के समान है। इससे पहले नागराज ने कभी खुद को इतना असहाय महसूस नहीं किया था। यह मुकाबला पूर्णतः एक तरफा था। नागराज का ऐसा कोई वार नहीं था जिसके बारे में उसका प्रतिद्वंदी पहले से न जानता हो, और प्रतिद्वंदी का ऐसा कोई वार नहीं था जिसके बारे में नागराज को लेश मात्र भी अंदेशा हो। जानते हो नागराज, तुम अपनी मौलिक प्रकृतिज शक्तियों को साधने की बजाय अत्यंत दोयम दर्जे की शक्तियों को खुद में ठूंसने में जुटे रहे, जबकि मैंने उन्हीं मौलिक शक्तियों को उनकी पराकाष्ठा तक साध लिया।
योद्धा वह सर्वश्रेष्ठ नहीं जिसकी तरकश में सैकड़ों तीर ठूसे पड़े हों। योद्धा वह सर्वश्रेष्ठ होता है जिसकी तरकश का एकमात्र तीर भी ब्रह्मास्त्र की भांति हो। यह तो एक ही झटके में मेरी गर्दन सूखे तिनके के समान तोड़ देगा। मुझे इच्छाधारी कणों में बदलकर इसकी कैद से खुद को स्वतंत्र कराना होगा। मेरा ब्रह्मास्त्र जल चुका है जलीले। मेरा सारा अस्तित्व इसमें विलीन हो रहा है। नहीं! हा हा हा। हे बाबा गोरखनाथ, मेरे इच्छाधारी कण इसके शरीर में समाहित हो रहे हैं और मैं अपना संपूर्ण बल लगाकर भी खुद को रोक नहीं पा रहा हूँ। यह स्थापित सत्य है कि संतान की जीत पर उससे अधिक गौरवान्वित उसका पिता होता है। हा हा हा। मेरा खून मेरा अपना बेटा। पाप परिषद में तो एक क्षण तक स्तब्धता व्याप्त थी। उसके बाद वहाँ उसी दोगलेपन का प्रदर्शन हुआ जो सभ्य मानव समाज में सर्वथा व्याप्त है। मुझे पहले ही पता था कि नागमणि कुछ कमाल कर दिखाएगा। सभ्य मानव हो या महाखलनायक, प्रवृत्ति में कोई विशेष अंतर नहीं होता। वाह, शैतान की औलाद ने कमाल कर दिखाया। हाँ, मुझे भी अंदर से फीलिंग आ रही थी। नागमणि का यह बेटा तो पिछले वाले से भी ज़्यादा स्ट्रांग और हैंडसम है। परंतु पापाध्यक्ष पाप अध्यक्ष उन भावनाओं से बहुत ऊपर था। यही तो फर्क होता है मानव और देवताओं में। देवता भावनाओं पर नहीं, उद्देश्य पर कार्य करते हैं। पाप का ही सही देवता तो वह भी था। बेवकूफ तुच्छ जीव, ये मूर्ख कभी भी महाखलनायक की उपाधि के योग्य ना होंगे। परंतु प्रोफेसर नागमणि और उसके रहस्यमय पुत्र ने हमें वाकई प्रभावित किया है। इन दोनों का हर कदम हमें हमारे उद्देश्य के और निकट ला रहा है। यहाँ तो सभी मोहरे अपेक्षा अनुरूप चाल चल रहे हैं। उम्मीद है हमारा दूसरा प्यादा भी काम कामयाब होकर लौटेगा। परंतु हमें काफ़ी समय से उसी ऊर्जा की अवस्थिति नहीं मिल रही। आखिर तू तेन तू है किस आयाम में? मैं कहाँ हूँ? तुम सारे के सारे छत पर उल्टे क्यों लटके हुए हो? इसे नीचे उतारो कोबी, अभी इसे काफ़ी सवालों के जवाब देने हैं। कौन हो तुम? इस आयाम में कैसे पहुँचे? क्यों आए हो यहाँ? तुम लोग कुछ भी कर लो, मेरा मुंह नहीं खुलवा सकते और मुझे प्रताड़ित करने का कोई फ़ायदा नहीं। मुझे दर्द का एहसास नहीं होता। यह कहाँ फंसा दिया पापाध्यक्ष ने? है कौन है ये अजीबो गरीब लोग? किसने कहा कि जानकारी प्राप्त करने के लिए तुम्हें प्रताड़ित करने की ज़रूरत है? तब तक ज़रूरी ना हो हम हिंसा में विश्वास नहीं रखते, सिवाय हमारे कोबी सर के। हाय, दर्द नहीं होता पर दिन में तारे तो दिखते हैं। तुम्हारी इन हरकतों से मैं मुंह नहीं खोलने वाला, भाड़ में जाओ तुम सब। जैसा कि मैंने कहा, तुम्हें मुंह खोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। माइंड रोवर, इसका माइंड स्कैन करो। ओके नरहरि सर। यह यह क्या कर रहा है लड़के? इसकी इसकी उंगलियां मुझे मेरे भेजे के अंदर घुसती महसूस हो रही है। आह!
इसके दिमाग से क्या जानकारी मिली माइंड रोवर? समझ नहीं आ रहा कहाँ से शुरू करूँ। शुरू से शुरू करो। माइंड रोवर ने कोबी और नरहरी को जो कुछ भी बताया, उसे सुनकर उनके दिमाग में फुलझड़ियाँ छूटने लगी। मामला बहुत गंभीर है कोबी। अंधेरी दुनिया का खुदा अनुबिस नागराज के अस्तित्व के पीछे पड़ा है। उसका ये हिमायती विषंधर को तलाशता इस आयाम तक आ गया है। यह सब कुछ आने वाले बहुत बड़े खतरे का संकेत है। इस आने वाले खतरे का आभास तो हम दोनों को पहले से ही था नरहरी। पिछले दो वर्षों से हम इसी समय की तैयारी में जुटे हुए थे, लेकिन अफसोस तैयारी पूर्ण नहीं हो पाई। तुमने इन बच्चों को अच्छी तरह प्रशिक्षित किया है कोबी, लेकिन यह कभी युद्ध के लिए तैयार नहीं। जानता हूँ नरहरी, पर कोई दूसरा रास्ता नहीं है। इस आधे गंजे को होश में मत आने देना, वरना यह आयाम उस काले सियार अनुबिस से छुपा नहीं रहेगा। मुझे धरती के आयाम में जाकर नागराज को किसी भी कीमत पर उसके अभियान से रोकना होगा। मैं जब तक वापस नहीं आता, तुम लोगों को अपनी प्रैक्टिस नरहरी सर के अंडर जारी रखनी है। Am I clear? Yes sir. तुम इन बच्चों को तैयार करो नरहरी। अंधेरी दुनिया की ताकतों से जब महायुद्ध होगा तो हमारी जीत इन बच्चों की शक्तियों पर ही निर्भर होगी। विदा कोबी। जाने क्या प्रलय आएगी जब कोबी और नागराज जैसी दो महाशक्तियां एक दूसरे से टकराएगी। कोबी अकेला नहीं था जो नागराज के अस्तित्व अन्वेषण अभियान को विफल करना चाहता था। नागराज अपने अस्तित्व अन्वेषण अभियान पर निकल चुका है। इसलिए तुम पांचों को यहाँ बुलाना अत्यंत आवश्यक था, क्योंकि तुम लोग ये अच्छी तरह जानते हो कि नागराज का यह अभियान आने वाले समय में इच्छाधारी नागों के अस्तित्व के लिए कितना बड़ा अभिशाप होगा। इस ससुरा नागराज अच्छा भला दुनिया जहान घूम घूम के पापियान को मारता रहा, फिर काहे इस सब जंजाल में पड़कर अपना बंटाधार कर रहा है। यह सब अपना वह भगवान से उम्र में तीन दिन छोटा चच्चा लोग का तिकड़ी है ना, उसका ही किया धरा है। इसमें कोई शक नहीं कि यह सारा किया धरा उस कालदूत का ही है। उम्र का प्रभाव कालदूत की घटती बौद्धिक क्षमता पर साफ दिख रहा है। उसे यह समझ नहीं आ रहा कि उसकी यह जिद इच्छाधारी नाग जाति को कितनी महंगी पड़ेगी। अपने न्यूज़ चैनल के जरिए मैंने हमेशा नागराज की भर्त्सना की है। सिर्फ नागराज ही क्यों, मैंने मुंबई के सो कॉल्ड रक्षक डोगा की धज्जियां उड़ाने में भी कोई कसर नहीं छोड़ी। यह तो अच्छा है कि वास्तविक दुनिया में सिर्फ यही दो सुपर हीरो मौजूद हैं, बाकी सिर्फ कॉमिक बुक्स के काल्पनिक पात्र हैं, वरना हमारा काम और मुश्किल हो जाता। इस दुनिया में इच्छाधारी नागों का अस्तित्व गुप्त रहे और इंसान और इच्छाधारी नाग पारस्परिक संयोग से साथ रह सकें, इसके लिए ज़रूरी है कि संसार में महानायक ना हो और जो हो वह संसार द्वारा तिरस्कृत हो। लोग उन्हें रक्षक के रूप में नहीं बल्कि मानवता के लिए एक बीमारी के रूप में देखें, और यकीनन तुम इसमें काफ़ी हद तक सफल रही हो।
तुम्हारा न्यूज़ चैनल देखने वाले लाखों करोड़ों लोग उस झूठ को सच मानते हैं जो तुम उन्हें अपने चैनल के ज़रिए परोसती हो। Excuse me madam Bharti, Banaras शहर से हमारे संवाददाता की रिपोर्ट आ रही है कि नागराज ने आतंकवादियों का एक खुफिया अड्डा ध्वस्त कर दिया है। यह आतंकी आणविक बम असेंबल करके बड़ी वारदात को अंजाम देने की तैयारी में थे और निशा निशा, तुम जानती हो तुम ऐसी न्यूज़ हम नहीं दिखाते। आज रात के प्राइम टाइम की कैचलाइन होगी, पवित्र रक्षक या पाखंडी। लोगों की भावनाओं से खेलो, न्यूज़ को पॉलिटिकल और कम्युनल एंगल दो।